Hello guys, I am Neelam makeover. आज गाइस मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप primer पहले लगाएं या सीरम। बहुत लोग कंफ्यूज रहते हैं कि हम primer पहले लगाएं या सीरम। तो ये देखिए, ये फॉरएवर का ही हमारा primer है और फॉरएवर का ही हमारा सीरम है। ये सीरम भी हमारा फॉरएवर का है और primer भी हमारा फॉरएवर का है। तो आप कैसे यूज़ करेंगे कि पहले primer लगाएंगे या सीरम लगाएंगे, ये चीज़ आज मैं आपको यहाँ पर बताने वाली हूँ कि आप primer पहले लगाएं या सीरम। तो गाइस ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊंगी मैं आपको, आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत भी नहीं है। तो ये हमारा primer है, ये देख लीजिएगा, मॉइस्चराइजर बेस है, ये प्री makeup के लिए primer है और ये हमारा सीरम है। ये भी फॉरएवर का है और ये भी फॉरएवर का है। तो आपको क्या करना है, देखिए सीटीएम मैंने आपको बता ही चुकी हूँ, सीटीएम कैसे करते हैं। तो सीटीएम मैंने आपको बता ही चुका, चुकी हूँ, मेरी वीडियो आप देख लीजिएगा, मेरी वीडियो है सीटीएम की कि सीटीएम क्या होता है और कैसे कैसे किया जाता है। तो उसी तरीके का ये हमारा है कि primer पहले लगाएं या सीरम। तो सबसे पहले आपको क्या करना है गाइस, सबसे पहले आपको सीटीएम कर लेना है अपने फेस पर। सीटीएम करने के बाद सब पहले आपको लगाना है सीरम। सीटीएम करने के बाद पहले आपको सीरम लगाना है, ध्यान से सुनिएगा। उसके बाद आपको पाँच मिनट के बाद आपको primer लगाना है। Primer पाँच मिनट के या दो तीन मिनट के बाद आपको कंसीलर वेस जो भी लगाना हो आपको वो लगा सकते हैं, बट इसमें और इसमें कम से कम दो या तीन मिनट का डिफरेंट होना चाहिए। तो एक तरीका और भी है, क्या है वो कि सीटीएम करने के बाद हम primer, सीरम तो लगाते ही लगाते हैं, सीरम लगाने के बाद फिर primer लगाते हैं, लेकिन हमें क्या करना है कि C T M cleansing toner moisturising, तो हमें क्या करना है, क्लींजिंग और टोनर करने, करने के बाद, यानी कि क्लींजिंग और टोनर करने के बाद तो हमें सीरम लगा देना है, then उसके बाद हमें मॉइस्चराइजर लगाना है। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आप सीटीएम करने के बाद भी सीरम लगा सकते हैं, उसके बाद primer लगा सकते हैं, बट आप क्या कर सकते हैं, क्लींजिंग और टोनर करने के बाद भी आप सीरम लगा सकते हैं, उसके बाद आप मॉइस्चराइजर लगाएंगे, यानी कि मॉइस्चराइजर से पहले आप सीरम लगाएंगे, फिर मॉइस्चराइजर लगाएंगे, उसके बाद आप primer लगा देंगे। आप दोनों तरीके से सीरम को यूज़ कर सकते हैं। कैसे यूज़ कर सकते हैं, सीटीएम के बाद भी, सीटीएम करने के बाद भी यूज़ कर सकते हैं सीरम को, और क्लींजिंग टोनर के बाद भी, यानी कि मॉइस्चराइजर लगने से पहले भी आप सीरम यूज़ कर सकते हैं। दोनों ही सिचुएशन में आप यूज़ कर सकते हैं सीरम को, जैसे कि सीटीएम करने के बाद भी और क्लींजिंग और टोनर के बाद भी।
ठीक है, उसके बाद आपको primer लगा लेना है। आपको डेफिनेटली समझ में आ गया होगा, जैसे मैंने बहुत इजी तरीके से आपको बताया है कि आपको सीटीएम करने के बाद भी सीरम लगा लेना है और क्लींजिंग टोनर करने के बाद भी सीरम लगा लेना है, मॉइस्चराइजर बाद में लगाना है, then उसके बाद आपको primer लगाना है। आप ध्यान से सुनिएगा, दोबारा बता रही हूँ, सीटीएम करने के बाद सीरम, फिर primer, और क्लींजिंग टोनर करने के बाद सीरम, मॉइस्चराइजर, उसके बाद primer. ये आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। बट आप सीटीएम करने के बाद सीरम ही लगाएंगे, primer नहीं लगाएंगे। अगर आपको serum use करना है तो primer नहीं लगाएंगे, primer बाद में लगाएंगे, पहले primer पहले नहीं लगाएंगे, यानी कि primer के बाद आप सीरम नहीं लगा सकते। सीरम पहले ही लगेगा, बाद में primer लगेगा। ये ध्यान से सुनिएगा, primer को पहले नहीं लगाना है, पहले सीरम लगाना है। कभी आप कर दो कि primer लगाने के बाद आप सीरम लगा लो, ऐसा नहीं होता है। तो आपका makeup में लुक बहुत अच्छा आएगा, जिस तरीके से मैं बता रही हूँ। अगर आप ऐसे करेंगे, अगर और अगर आपने पहले primer लगा दिया बाद में सीरम लगा दिया, नहीं, वो जो है आपका ठीक नहीं है। वो आपको makeup, जो आप makeup करोगे उसमें लुक आपका अच्छा नहीं आएगा। पहले आपको सीरम लगाना है, उसके बाद primer लगाना है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये मेरी वीडियो समझ में आई होगी और वीडियो को आपको सब अगर नहीं समझ में आई दोबारा देख सकते हैं, एक बार में समझ में नहीं आते दोबारा देख सकते हैं। मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं किस किस को ये समझ में आया अच्छी तरीके से, किस किस को नहीं आया, और मेरी वीडियो कैसे लगी ये भी आप मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। Okay, bye bye.